Audio Jungle.
प्रौढ़ नागरिक जब हमारे पास में आते हैं और उनको जब मानसिक बीमारी होती है तो उनका इलाज करना ज़रा कठिन हो जाता है। क्यों ऐसा होता है, उनका इलाज कैसे करना चाहिए, उनके बारे में मैं आपको आज ये वीडियो बताने वाला हूँ। तो आइए, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला, नागपुर, पुणे, मुंबई यहाँ हमारे हॉस्पिटल्स है। यहाँ मनोविकार तथा व्यसनी लोगों का इलाज करते, उपचार करते हैं। हमारे पास में जब लोग आते हैं, करीब करीब पचास साठ साल के बाद के जब लोग आते हैं तो होता क्या है कि उनको कोई ऐसे ऐसा एक तो कानों में सुनाई कम आता है। ऐसा होता है कि उम्र के हिसाब से कानों में कम सुनाई आता है, उम्र के हिसाब से समझो वो रिटायर हो गए तो काम भी कम रहता है। फिर बैठे बैठे विचार आना शुरू हो जाता है। जब विचार आना चालू हो जाता है तो वहम निर्माण होता है। उनको कभी कानों में कुछ आवाज़ सुनाई आती है, ऐसा लगता है कि कोई आया है, कोई जा रहा है। आ, उनको लगता है कि कोई लोग अपने बारे में बात कर रहे हैं, कि उनको सुना ही नहीं आता तो लगता है कि लोग अपने बारे में बात कर रहे हैं। और फिर उनको नींद नहीं आती और फिर उनको लगता है कि लोग हमको निगलेक्ट भी करते हैं, काम के भी हम नहीं रहे, तो इस इसमें मानसिक बीमारी बढ़ते जाती है। होता क्या है कि जब ये psychiatrist के पास में जाते हैं, psychiatrist उनको दवा देते हैं, तो दवाई उनको ऐसी देना ज़रूरी होती है कि उसके साथ में कम से कम साइड रिएक्शन हो या साइड इफेक्ट हो। समझो हम ऐसी दवा देते हैं कि जो दवाई का साइड इफेक्ट ज़्यादा है तो फिर इनकी बीमारी ज़्यादा हो जाती है। अभी एक मेरे पास में एक एल्डरली पर्सन आया था, प्राउड, उनकी उम्र करीब सत्तर साल की थी। तीन चार डॉक्टर लोगों के पास में घूम फिर के मेरे पास में आया। मानसिक बीमारी का इलाज चालू है, उनको यही सब सिम्टम लक्षण थे कि भाई नींद नहीं आ रही, कोई आया ऐसा लगता है, कोई गया ऐसा लगता है, कुछ ऐसा लगता है कि कोई अपने से बात कर रहा है। और वो उनको बीमार थे और उनको सात आठ दिन में कम से कम तीन चार जगह उनको घुमा लिया। जब मेरे पास में आए तो उनको मैंने देखा कि उनको दवाई तो बराबर चल रही थी, मगर जो दवाई दे रहे थे उसका साइड इफ़ेक्ट था। मैंने किया क्या कि उनको ऐसी दवाई चुनी कि जो दवाई का साइड इफ़ेक्ट कम से कम है। अब साइड इफ़ेक्ट जब कम से कम है तो उसको थोड़ा टाइम भी लगता है एक्शन करने के लिए। तो फिर वो दवाई जब मैंने उनको दिया, बाकी पहले वाली सब दवाई बंद कर दिया, तो ये नई दवाई जो मैंने दिया इससे उनको तीन दिन में आराम हो गया, सिर्फ तीन दिन में। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो प्रौढ़ नागरिक रहते हैं पैंसठ सत्तर साल के बाद में जिनको बीमारी होती है, तो इनको कम प्रमाण में दवा देना जरूरी रहता है, रेगुलर दवा देना जरूरी रहता है, और रिलेटिव्स ने अपने मन से दवा देने की नहीं है। क्या होता है, सोता नहीं है, नींद नहीं आई, चलो दवाई खिला दो और एक नींद की दवाई की मतलब नींद की दवाई खिला देते हैं, उसमें नींद ज़्यादा आ जाती है। सेकंड डे वो कन्फ्यूजन में जाते हैं, उनको समझता नहीं अपन कहाँ है।
तो डॉक्टर जैसे प्रिस्क्राइब करते वैसी दवा दो। और डॉक्टर नो डॉक्टर लोगों ने भी एक ख्याल में रखना चाहिए कि जब हम दवाई देते हैं तो जिसको कम से कम साइड इफेक्ट है, उसमें एक ट्राइक्सीफेनिडिल नाम का जो एक केमिकल आता है वो मिक्स की हुई दवाई दिया तो तो डेफिनेटली ये लोगों को साइड इफेक्ट आते हैं, एल्डर लोगों को। तो ऐसी दवाई हमको चुननी पड़ेंगी कि जिसमें ट्राइक्सीफेनिडिल करके जो केमिकल है जो इन कॉम्बिनेशन देते हुए देना नहीं चाहिए। तो इस तरह से वो जो मैं बता रहा हूँ, जो व्यक्ति मेरे पास में लाए थे वो करीब करीब चार पाँच दिन में तो पूरा अच्छे हो गए। सिर्फ मैंने किया क्या कि जो दवाई चली थी वो बंद कर दिया, नवाई नवी दवाई दिया, उनको शांत नींद लग गई और वो अच्छे हो गए। तो काफ़ी सारे अभी क्या हो रहा है कि उम्र बढ़ते जा रही है, आयुष्मान बढ़ता जा रहा है। पहले ऐसा था कि चालीस पचास साल में लोग मरते थे, मृत्यु होती थी, बाद में आयु होगी पचास साठ साल, अभी सत्तर अस्सी साल के बीच में काफ़ी लोग हमको दिखते हैं। उनको एक तो होता है डिमेंशिया, अल्जाइमर्स डिसीज़ हो सकता है, या डिमेंशिया अलग अलग प्रकार का है उसमें का कोई हो सकता है, या फिर मानसिक बीमारी भी होती रहती है। depression तो बहुत कॉमन ही होते रहता है। इनको ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। वो ट्रीटमेंट यदि हम बराबर केयरफुली देते हैं तो उनका जीवन जो है ना वो अच्छा हो जाएगा, पीसफुली वो जीवन जिएंगे और बाकी लोगों को भी तकलीफ नहीं होगी। तो स्पेशली रिलेटिव्स को मुझे ये बोलना है कि उन्होंने डॉक्टर जैसे प्रिस्क्राइब करते वैसी दवा दे दो और उनको ठीक तरह से उनका नर्सिंग करो, केयर करो, ताकि वो लोग अच्छे हो जाएंगे। अब ये वीडियो लोगों को शेयर करेंगे ना तो हर एक के घर में वृद्ध लोग हैं कि जिनको कुछ ना कुछ मानसिक प्रॉब्लम है, उनको इसमें से कुछ ना कुछ एक्सेस मिल जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये शेयर करो, फेसबुक के ऊपर, व्हाट्सएप के ऊपर शेयर करो, ये हमारे वीडियो सब्सक्राइब करो, ताकि हमको ऐसा लगेगा कि नहीं आपको अच्छा लग रहा है, क्योंकि लाइक भी देना बहुत ज़रूरी है, उससे हमको ज़रा प्रेरणा मिलती है वीडियो तैयार करने के लिए। बेल का आइकॉन जो आता है ना उसके ऊपर आप क्लिक करते हो ना तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहली बार मेरे आ जाएंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.